नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी Anamika. Biography and real life story इस चैनल की सबसे मनपसंद यादों के सफ़र में इस सीरीज़ को दर्शकों ने हमेशा से बहुत प्यार दिया है। इस सीरीज़ में हम उन कलाकारों को याद करते हैं जिनके नाम एक ज़माना हुआ करता था, पर समय की गति के साथ उनका नाम कहीं डूब चुका है। आज हम बेहतरीन चरित्र अभिनेता Shivraj जी को याद करने वाले हैं। Shivraj ऐसे अभिनेता थे जिनकी तुलना इन कलाकारों से हो सकती है: नज़ीर हुसैन, नाना पलेस्कर, कन्हैया लाल, चंद्रशेखर दुबे। ये ऐसे कलाकार हैं जिनके बिना एक फिल्म कभी बन ही नहीं सकती थी। Shivraj जैसे कलाकारों ने समय समय पर खलनायकी और कॉमेडी के रूप में अपनी कला का प्रदर्शन किया है। अफसोसजनक बात यह है कि Shivraj को फिल्म जगत ने भुला दिया। नब्बे के दशक तक वे फिल्म जगत में सक्रिय थे। छोटे छोटे किरदार में दिखने वाले Shivraj अचानक से गुमशुदा हुए और तीन जून दो हज़ार सत्रह को उनकी मौत की खबर आई। अपने जीवन के पचास साल फिल्म जगत को देने वाले Shivraj का पूरा नाम भी कोई नहीं जानता। इससे बड़ी दुखद बात क्या हो सकती है? हम ये भी बताना चाहते हैं कि इंटरनेट डेटाबेस में सिर्फ डेढ़ सौ फिल्मों का जिक्र हुआ है, पर Shivraj जी ने करीब करीब दो सौ से भी अधिक फिल्मों में काम किया था। वे कभी कॉमेडी करते तो कभी विलन बनकर हीरोइन को तंग करते हुए दिखते। उन्नीस सौ पचपन की देवदास, राखी उन्नीस सौ बासठ, मेरा साया उन्नीस सौ छियासठ, सरस्वती चंद उन्नीस सौ अड़सठ, आया सावन झूम के उन्नीस सौ उनहत्तर, नया दिन नई रात उन्नीस सौ चौहत्तर, जंगली, अप्रैल फूल और प्यार किए जा जैसी फिल्मों में भी उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया था। मनमोहन देसाई की अमर अकबर एंथनी में ऋषि कपूर के पिताजी का किरदार भी बेहतरीन था। कहा जाता है कि उनका जन्म उन्नीस सौ बीस के साल में हुआ था। बेटा ऋतु बरुहा और पोती ऋषिका, सिर्फ इन दो लोगों का नाम परिजनों के रूप में सामने आया है। इससे अधिक जानकारी मिलाना हमारे लिए बहुत कठिन गया है, पर इनके परिजनों में से किसी भी व्यक्ति तक ये वीडियो पहुंचा हो तो कृपया कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे जुड़ने का कष्ट कीजिए। तो मैं थी आपकी अनामिका। मेरी सुनाई हुई कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे channel biography and real life stories को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।